जय श्री राधे कृष्णा साथियों, मैं भी कृष्णा Gyan Sahara चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। कैसे हैं आप? आपके अच्छे स्वास्थ्य और सुखद जीवन की मंगल कामना करती हूँ। आपके और अपने इष्ट देवों को कोटि कोटि नमन करते हुए, बड़ों को प्रणाम करते हुए वीडियो प्रारंभ करते हैं। साथ ही आज की वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। आज की वीडियो हम जानेंगे कि हम किस व्रत में क्या खाएं और क्या ना खाएं, क्या गलतियां हम व्रत रखें तो भूल कर भी ना करें और किस नियम से हम व्रत रखें कि हमें अपने व्रत का पूर्ण फल प्राप्त हो। तो आज की वीडियो में ऐसी ही समस्त जानकारी लेकर मैं आपके बीच में, तो चलिए झटपट वीडियो प्रारंभ कर लेते हैं। लेकिन उससे पहले चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और बेल आइकन का बटन जरूर प्रेस कीजिएगा, जिससे आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिले सबसे पहले। हिंदू धर्म में व्रत का बहुत महत्व है। हम सदैव व्रत रखा करते हैं, बहुत सारे व्रत रखते हैं। एकादशी का व्रत रखते हैं, पूर्णिमा का व्रत रखते हैं, गुरुवार का व्रत रखते हैं, शुक्रवार का व्रत रखते हैं, सोमवार का व्रत रखते हैं, पशुपतिनाथ जी का व्रत रखते हैं, प्रदोष का व्रत रखते हैं, अनेकों व्रत रखते हैं। नवरात्रे आते हैं तो हम उनका व्रत भी रखते हैं। तो इतने सारे व्रत हम रखते हैं, लेकिन हमें ये हमेशा संशय बना रहता है कि हमें किस व्रत में क्या खाना चाहिए, हमें किस व्रत में क्या नहीं खाना चाहिए और हमें क्या कार्य व्रत अगर हम धारण करें तो भूले से भी नहीं करने चाहिए। आज ऐसी ही सारी जानकारी लेकर आपके बीच में मैं, जिससे कि आप जब भी कोई व्रत रखें तो इस वीडियो को एक बार जरूर देख लें, जिससे आपको आपके व्रत का पूर्ण फल प्राप्त हो। सबसे पहले मैं बात करूंगी पूर्णिमा व्रत की। हम जब भी कोई व्रत रखें, चाहे वो पूर्णिमा व्रत हो, प्रदोष व्रत हो, गुरुवार का व्रत हो या शुक्रवार का व्रत हो, या कि आपने और भी कोई व्रत जो भी धारण आप करते हैं वो व्रत हो, तो उस व्रत में हमें सबसे पहले जब भी हम किसी व्रत को करें, प्रारंभ करें, तो कहा जाता है कि शुक्ल पक्ष से हमें व्रत को प्रारंभ करना चाहिए। पहली बार जब आप प्रारंभ करें तो शुक्ल पक्ष देख लें, लेकिन एकादशी तिथि के बारे में ऐसा नहीं है। एकादशी तिथि का व्रत, क्योंकि सारी एकादशी बहुत महत्वपूर्ण होती है, कभी भी उठाया जा सकता है। स्पेशली जैसे कार्तिक का महीना गया, इसमें उठाया जा सकता है। ये मार्गशीर्ष का महीना चल रहा है, इसमें उठाया जा सकता है। भगवान कृष्ण को समर्पित है, भगवान श्री हरि विष्णु को समर्पित है ये महीने, लेकिन एकादशी का व्रत उठा सकते हैं फिर भी, और उजाल पक्ष की एकादशी से आपको उठाना चाहिए। तो बात मैं कर रही थी कि आपको पहले तो जब भी आप कोई व्रत उठाएंगे, आप स्टार्ट करेंगे उस व्रत को, तो पहले दिन जब आप व्रत करेंगे, कोई भी व्रत हो, चाहे वो नवरात्रि हो, चाहे महाशिवरात्रि का एक दिन का व्रत हो, चाहे वो करवा चौथ का व्रत हो, चाहे अहोई, मतलब कोई भी व्रत हो, चाहे वो एक दिन का व्रत हो, चाहे वो सोलह दिन सोलह सोमवार का व्रत हो, चाहे वो अनगिनत पूर्णिमा का व्रत हो, चाहे वो अनगिनत एकादशी का व्रत हो, आप जिस भी समय प्रारंभ करेंगे, आप सबसे पहले भगवान के सामने समक्ष जब नहा धो के स्वच्छ अवस्था में प्रभु के समक्ष बैठते हैं तो आप एक संकल्प जरूर लेंगे। संकल्प लेने की विधि अक्सर बताती हूँ, फिर भी बता देती हूँ। आपका जो सीधा हाथ है, यानी कि जो राइट हैंड साइड है, दाहिना हाथ है, इसको पहले गंगा जल से आप धो के पवित्र कर लेते हैं, फिर थोड़ा सा गंगा जल सब अपने ऊपर छिड़कते हैं, फिर उस हाथ में थोड़ा सा अक्षत लेते हैं, एक पुष्प लेते हैं और थोड़ा सा गंगा जल डालकर और दूसरा हाथ उसमें नीचे लगाकर और आप ये संकल्प लेते हैं कि हे प्रभु, मैं आज ये पूर्णिमा का व्रत प्रारंभ कर रही हूँ। ये मेरी कितनी भी पूर्णिमा जितनी आपने बोल के रखनी है तो भी, बिना बोले रखनी है तो भी, और इसको पूर्ण करने में मेरी मदद करना। अगर आपके ने कोई बोली भी है कोई व्रत कि हमारी ये मनोकामना पूरी होगी तो हम ये व्रत करेंगे, ये इच्छा पूरी होगी तो ये व्रत करेंगे, अनेकों अनेकों चीजें हम लोग किया करते हैं भगवान को प्रसन्न करने के लिए। अगर इस तरह की कोई इच्छा है, किसी इच्छा के तहत आपने किया या कोई इच्छा पूरी होने पर आप व्रत कर रहे हैं, कोई इच्छा आपकी पूरी हो जाए इसलिए व्रत कर रहे हैं, जिस भी लिए कर रहे हो वो बात बोलकर आपको संकल्प लेना है और जो आपके हाथ में अक्षत और पुष्प है वो भगवान जी के श्री चरणों में छोड़ दिया जाता है। पूजा के पश्चात वो अक्षत और जो पुष्प है वो किसी पौधे के नीचे रख दिया जाता है। सबसे पहली बात तो ये होगी कि आपको संकल्प लेना चाहिए। अब बात उन व्रत की करूंगी जैसे पूर्णिमा का व्रत है, जैसे सोमवार का व्रत है, जैसे कि आपका गुरुवार का व्रत है। ये वाले व्रत जिनमें कि फलाहार खाना जरूरी नहीं होता, इसमें एक समय आप सात्विक भोजन ग्रहण कर सकते हैं। अब बात यहाँ पर पूर्णिमा के व्रत पर अक्सर आती है कि क्या पूर्णिमा के व्रत में नमक खाया जा सकता है? हाँ, पूर्णिमा के व्रत में नमक खाया जा सकता है। एक समय सात्विक भोजन करना है, सारे समय ही कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ नहीं खाना है। अगर शारीरिक रूप से सक्षम व्रत रखने के लिए ना हो तो मानसिक जाप करें, भगवान के प्रभु के हाथ जोड़ें और जितना हो सके उतना करें। लेकिन अगर व्रत करें तो फिर पूरे नियम के साथ करें। तो पूर्णिमासी के व्रत में चंद्रमा को अर्घ देने के पश्चात व्रत खोला जाता है। एक निश्चित स्थान पर बैठकर साफ सुथरे बर्तनों में व्रत खोला जाता है और जो भी आप व्रत में खा रहे हैं उसका एक अंश शुरू में पहले भगवान जी को भोग लगाया जाता है, उसके पश्चात आप ग्रहण करते हैं। आप कोई भी खाना उसमें खा सकते हैं, पूरी खा सकते हैं, पराठा खा सकते हैं, कच्चा नहीं खाना होता, यानी कि दाल चावल और रोटी किसी व्रत में नहीं खानी चाहिए। पक्का खाने से मेरा मतलब यह है कि वो या तो कढ़ाई में बना हो या तवे पे भी आप पराठी बनाते हैं, दोनों तरफ से सिका हुआ कहा जाता है कि ऐसा भोजन व्रत में करना चाहिए। व्रत पूर्णिमा का करें तो खीर अवश्य बनाएं और उसका भोग भगवान को लगाकर उसके पश्चात स्वयं भी ग्रहण करें। इसी के साथ साथ अगर आप सोमवार के व्रत रखती हैं, चाहे आप सोलह somvar vrat रख रहे हो या आप अनगिनत somvar vrat रख रहे हो, तो अगर आप सोलह सोमवार वार के व्रत रखते हैं तो वो चूरमे के रखे जाते हैं, तो उस दिन आपको मीठा खाना होता है। और अगर आप खुले व्रत रखते हैं सोमवार के कि हम तो हमेशा रखते हैं रखते रहे, तो एक समय आपको सात्विक भोजन खाना होता है। कहने का मतलब यह है आप व्रत के खाने में कभी भी बहुत अधिक मसाले ना डालें, तेल ना डालें, प्याज लहसुन का इस्तेमाल तो खैर बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए, बिल्कुल वर्जित होता है। बहुत गरिष्ठ भोजन ना बनाएं, क्योंकि जो भोजन आप खाएंगे पहले प्रभु को उसका आप भोग लगाएंगे, इसलिए भोजन को बहुत सोच समझ के बनाया जाता है, तेल नहीं डाला जाता है, इस बात का भी आपको ध्यान रखना चाहिए। अगर आप शुक्रवार के व्रत रख रहे हैं तो शुक्रवार के व्रत में अगर आपने संतोषी माता के व्रत रखे हैं तो अमचूर का यानी खटाई का परहेज होता है। किसी भी अवस्था में खटाई आपको सब्जी में नहीं डालनी चाहिए। वैसे कहा जाता है व्रत की सब्जी में अमचूर इत्यादि या गरम मसाला इत्यादि मसालों का प्रयोग ना ही करें तो उत्तम रहता है, पर शुक्रवार के व्रत में तो ये वर्जित ही माना जाता है। लेकिन हाँ, एक समय आप भोजन पूर्ण रूप से ग्रहण कर सकती हैं। जरूरी नहीं है कि आपको मीठा ही खाना है, आप नमकीन खाना एक समय किसी भी समय शाम को खा सकती हैं। दिन में कभी एक बार चाय, दूध या फल ले सकती हैं, या अगर आप अवस्था आपकी ठीक नहीं है, आपके व्रत चले आ रहे हैं, आप प्रेग्नेंट हैं या कोई ऐसी परेशानी है, तो फिर आप जूस भी ले सकते हैं एक या दो बार। कोशिश करें कि ज़्यादा बार अपने मुंह को झूठा ना करें। अपने अंदर अंदर मानसिक जाप आपको करते रहना चाहिए अगर आप व्रत रखते हैं। इसके अलावा ये जो इस तरह के व्रत हैं, अब बात करते हैं गुरुवार की। गुरुवार के व्रत में नमक नहीं खाया जाता। अगर आप गुरुवार का व्रत रखती हैं तो संध्या समय ही भोजन किया जाता है। जो आप संध्या पूजन करते हैं, तुलसी पूजन करेंगे, उसके पश्चात आप भोजन करेंगे, उसमें आपको पीली वस्तुएं ही खानी होती हैं, यानी बेसन से निर्मित चीजें खा सकते हैं, लेकिन उसमें नमक नहीं खाया जाता है। तो आपका भोजन ऐसा बना हो जिसमें कि नमक का प्रयोग नहीं किया जाए। मंगलवार के व्रत में भी नमक का प्रयोग नहीं किया जाता, मीठा ही भोजन शाम को पूजा करने के पश्चात ग्रहण किया जाता है। अब हम उन व्रत के बारे में बात करेंगे जो हम फलाहार के व्रत होते हैं, जिन्हें हमें फलाहार ग्रहण करना होता है, जैसे कि एकादशी, जैसे कि प्रदोष, जैसे कि नवरात्रि, जैसे कि महाशिवरात्रि। इन व्रत में आपको फलाहार ही ग्रहण करना होता है, अन्न वर्जित माना जाता है। इसमें आप संध्या समय, हर किसी में व्रत आपका जो खुलेगा वो संध्या समय ही खुलेगा, तो एक समय आपको ग्रहण करना होता है, इसमें नमक वर्जित नहीं माना जाता है। आप जिस तरह का बोल के व्रत धारण करेंगी वैसा ही व्रत आप करिए। कि कुछ लोग बोलते हैं हमें जलहारी व्रत रखना है, हमें फलाहारी व्रत रखना है, या हमें जो ऐसा भोजन वाला व्रत रखना है। भोजन से मेरा मतलब यहाँ पर फलाहार वाला भोजन। एक फलाहार वो होता है जिसमें खाली फलों का आहार लिया जाता है, यानी कि आपको सिर्फ फल ही खाने होते हैं। लेकिन एक दूसरा फलाहार होता है जिसमें आप कूटू के आटे को, सिंघाड़े के आटे को, समक के चावल को, इन चीजों को यूज करके भोजन पकाते हैं और उसे ग्रहण करते हैं। तो इस तरह का जो एकादशी और महाशिवरात्रि हो गई, नवरात्रि हो गए, इन व्रत में आपको फलहार ग्रहण करना होता है। अब इसके साथ मैं ये बताऊंगी, ये तो आपको पता हो गया कि हमें किस व्रत में क्या खाना चाहिए, किन व्रत में नमक खाना चाहिए, किन व्रत में नमक नहीं खाना चाहिए। भोजन सिर्फ एक ही बार ग्रहण करना चाहिए, बार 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 मुंह झूठा नहीं करना चाहिए, बार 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 अपने आप पे नियंत्रण रखना चाहिए। बिना वजह की बातचीत, लड़ाई झगड़े, बुराई भलाई आपको नहीं करनी चाहिए। जिस भी देवी देवता के निमित्त आपने व्रत रखा है, जिन भी भगवान के निमित्त आपने व्रत रखा है, उनका आपके जिह्वा पे स्मरण होना चाहिए।
अब व्रत रखने में आपको कौन सी गलतियां बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए। एकादशी के व्रत में चावल नहीं खाए जाते, सब जानते हैं। तुलसी पत्र नहीं तोड़े जाते, सब जानते हैं, लेकिन तुलसी पत्र चढ़ाए जरूर जाते हैं। इसके साथ साथ एकादशी का आप व्रत रखें, उस दिन सिर भी नहीं धोया जाता है और कोई भी व्रत आप रखें उस दिन आप अपने घर की डीपली सफाई ना करें। मतलब यह है कि रोज का रूटीन की सफाई, झाड़ू पोछा तो होगा या आपके कोई सफाई कर्मी आएंगी वो कर लेंगी, लेकिन आपको उस दिन ये नहीं कि आज मैं चलो जाले झाड़ दें, मकड़ी के जाले झाड़ दें या प्लांट्स की खुदाई कर दें। प्लांट्स की खुदाई करना, जाले झाड़ना, मकड़ी वो करना और इस तरह की चीज़ें हमें बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए, किसी भी व्रत में नहीं करनी चाहिए, क्योंकि आप जब व्रत रखते हैं तो जाने अनजाने आपके हाथ से किसी छोटे से छोटे जीव जंतु की भी हत्या नहीं होनी चाहिए, अनजाने में भी। तो जब आप बारीक कामों में सफाई करते हैं तो हो सकता है घर में कोई छोटी सी चींटी हो, कोई मक्खी हो, कोई मकड़ी हो या कोई मामूली सा कीड़ा मिट्टी के नीचे हो जो आपसे हानि, उसको हानि पहुंचे। इसलिए इन कामों को वर्जित माना जाता है। भोजन कभी भी आप जब भी व्रत खोलें तो कभी भी पीतल के बर्तन, स्टील के बर्तन इनमें करना चाहिए, लेकिन कांच के और प्लास्टिक के या मेलामाइन के बर्तन में व्रत का भोजन नहीं किया जाता, ना ही परोसा जाता है। अगर आपको व्रत में कोई भी इस तरह की दुविधा है कि हमें कहीं बाहर जाना है और हम नहीं रख पाएंगे या हमें चार लोगों के बीच में जाना है, तो वो व्रत को आप चाहे स्किप कर दो, आगे काउंट हो जाएगा, लेकिन विचलित अवस्था में व्रत नहीं रखें। हमेशा संयम के साथ व्रत रखें, कभी किसी का झूठा नहीं खाएं व्रत में और ना ही अपनी थाली में से किसी को दें। अगर आपको प्रसाद देना है तो जो आपने भोग लगाया पहले थोड़ा थोड़ा प्रसाद सबको दे दो, लेकिन जो आपने अपनी थाली में भोजन लिया है ना तो उसमें से किसी को आपको देना चाहिए और ना ही उस भोजन में से कुछ झूठा आपको छोड़ना चाहिए। तो इस तरह से जितने भी व्रत आप करें, एक सप्ताह में तीन से ज्यादा व्रत नहीं करने चाहिए। अगर आपने सोमवार का व्रत किया हुआ है और आपने शुक्रवार का व्रत किया हुआ है, उस दौरान एकादशी भी आ जाती है उस सप्ताह में, या तो फिर उस दौरान कभी पूर्णिमा भी आ जाती है, तो वहां तक तो सही है, लेकिन उससे ज्यादा व्रत एक सप्ताह में आपको नहीं करने चाहिए। जो भी व्रत करें वो बिल्कुल सात्विक तरीके से करें, उस व्रत का ज्यादा गुणगान ना करें, हर जगह उस व्रत की चर्चा ना करें कि मैंने ये व्रत किया है, आज मैंने व्रत किया है, आज मैंने व्रत किया है, मुझे कुछ नहीं खाना, मुझे कुछ नहीं पीना। ये सब बातें किसी से करने की आवश्यकता नहीं होती। आपका मन जाता है कि आपका व्रत है तो आपको व्रत रखना है, यानी कि व्रत केवल जिह्वा का नहीं होता है, व्रत केवल स्वाद का नहीं होता है, व्रत आपकी मानसिक शांति के लिए भी होता है, व्रत प्रभु से आपकी लगन के लिए भी होता है, व्रत आपका अपनी वाणी पे नियंत्रण का भी होता है, व्रत आपका अपने व्यसनों पे नियंत्रण का भी होता है।
तो इसलिए इन सब नियमों का पालन करते हुए यदि आप व्रत रखते हैं, खान पान को ध्यान रखते हुए व्रत रखते हैं, बाहर की ज्यादा वस्तुएं फलों के अतिरिक्त, जो फल आपको बाहर से मिलते हैं प्रकृति की देन है, उनके अतिरिक्त व्रत में बाहर की अन्य वस्तुओं को ज्यादा खाने का प्रयत्न न करें, क्योंकि उनकी सफाई और शुद्धता की कोई गारंटी नहीं है। मीठा बनाना है तो अपने घर में बनाकर आप मीठा ग्रहण कर सकती हैं, भगवान को भोग लगा सकती हैं, परंतु कोशिश करिए कि बाजार की चीजों पर व्रत वाले दिन ज्यादा विश्वास ना रखें। किसी और व्यक्ति के घर में बैठकर अपना व्रत का पारण ना करें, अपना व्रत ना खोलें। यही कोशिश करें कि आप उसके घर जाएं तो अपना व्रत अपने घर से खोल कर जाएं। किसी के भी घर में अगर आप जाकर पूजा करते हैं या अपना व्रत खोलते हैं तो आपका वो व्रत अपूर्ण हो जाता है, यानी कि उसका फल कहीं ना कहीं बट जाता है। इसलिए अपने व्रत को अपने ही घर में खोलें तो अति उत्तम रहेगा। तो मैं समझती हूँ काफ़ी कुछ चीज़ें मैंने आज की वीडियो में बता दी है। मुझे नहीं मालूम है अगर वीडियो लंबी हुई है या शॉर्ट है, लेकिन है आपके बहुत काम की। आप इसको संभाल कर रख लीजिएगा। व्रत रखें तो उसके नियम का क्या हमें भोजन करना है क्या नहीं, हमने बता दिया है आपको कि कोई भी बाहर की चीज़ें नहीं खानी होती हैं, सरसों का तेल इस्तेमाल नहीं करना होता है, प्लास्टिक के या मेलामाइन के बर्तन इस्तेमाल नहीं करने होते हैं, भोजन को ग्रहण करने में झूठा नहीं खाना होता है, झूठा नहीं खिलाना होता है, झूठा नहीं छोड़ना होता है व्रत के समय में। और जो भी पकाएं वो सात्विक तरीके से पकाएं। कोशिश करें कि हरी मिर्च डालें और जीरा डालें और सेंधा नमक डालकर अपनी हल्की सी सब्जी बनाएं और उससे अपने आप व्रत को, जो भी आप उसके साथ बनाना चाहती हैं खाना, उसके साथ व्रत को खोलें, गरिष्ठ भोजन ना करें। तो आज के लिए इतना ही, इजाज़त दीजिए। आशा करती हूँ वीडियो आपके लिए बहुत उपयोगी साबित होगी। इसके बाद एक वीडियो वो भी लाऊंगी कि व्रत आखिर हमारा कैसे खंडित हो जाता है और अगर व्रत खंडित हो जाए तो हमें उसके लिए क्या करना चाहिए। लेकिन आज के लिए इतना इजाज़त दीजिए, मिलती हूँ एक और ज़बरदस्त वीडियो के साथ। तब तक हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, अपना और अपने अपनों का ख्याल कीजिए। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, जितना अच्छा है अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, जिससे कि व्रत के नियम सबको मालूम हो, क्योंकि व्रत बहुत लोग करते हैं, फल कम को मिलता है, तो आखिर व्रत करें तो उसका पूर्ण फल प्राप्त हो। और कमेंट बॉक्स में राधे राधे, जय माता की, जय बजरंगबली कुछ भी लिखे, लेकिन लिखिए ज़रूर। ईश्वर आपकी मदद करे।